हेलो गाइस, आज हम देखेंगे कि हम HTML CSS का यूज करके flexbox और मीडिया क्वेरी के हेल्प से हम रिस्पॉन्सिव कार्ड लेआउट्स कैसे बनाएंगे। और रिस्पॉन्सिव कार्ड लेआउट्स का मतलब क्या है, आपके पास कार्ड्स बने हुए आएंगे, वो कार्ड्स डेस्कटॉप के अकॉर्डिंग भी आपको दिखेंगे और मोबाइल के अकॉर्डिंग भी क्या होंगे, रिस्पॉन्सिव होंगे। मतलब मोबाइल के डिवाइस पे भी वो एक एडजस्टेबल फॉर्मेट में दिखेंगे। डिजाइन का फॉर्मेट की बात कर रहा हूं कि हमें एक कार्ड लेआउट बनाना है जो डेस्कटॉप पे अलग टाइप का नजर आएगा और जो मोबाइल की डिवाइस में अलग टाइप का नजर आएगा। और इसके लिए हम flexbox और मीडिया क्वेरी का यूज करने वाले हैं। उसको यूज करके एक रिस्पॉन्सिव लेआउट बनाएंगे, वो भी कार्ड के डिजाइन का। तो एक बार चलिए मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए आपकी स्क्रीन पे मैंने रिस्पॉन्सिव कार्ड लेआउट एक डेमो बना के रख रखा है। अ, कुछ इस टाइप का ही लेआउट बनाऊंगा। देखिए इस टाइप का अपने को बनाना है, जैसे, अ, पीएचपी Web Development हो गया, एंड्रॉइड डेवलपमेंट हो गया, एथिकल हैकिंग हो गया, पाइथन प्रोग्रामिंग हो गया। ये कुछ कार्ड्स टाइप के डिजाइन, कार्ड्स टाइप का डिजाइन मतलब व्हाइट बैकग्राउंड में इमेज आ गई, एक आपका टाइटल आ गया, पैराग्राफ आ गया, एक रीड मोर का बटन आ गया और होवर देने पे कुछ ऐसा आ जाएगा। ये कार्ड्स लेआउट है, पूरा का पूरा flexbox से बना हुआ है। और नीचे भी सेम सेक्शन मैंने कॉपी कर दिया है। अगर आप इसको मोबाइल के डिवाइस पे देखते हैं तो मोबाइल के डिवाइस पे कुछ इस टाइप से अपने को नजर आएगा। देखिए बहुत सिंपल है, मोबाइल के डिवाइस पे एक एक आइटम्स क्या होंगे अपने को नजर आएंगे, नीचे नीचे अपने को क्या हो रहे हैं आइटम्स दिख रहे हैं। तो कार्ड्स लेआउट बनाना है जो डेस्कटॉप पे अलग डिजाइन लेके आए और मोबाइल पे अलग डिजाइन लेके आए। HTML, CSS, media query, flexbox, इन सारे कॉन्सेप्ट को यूज करते हुए इस लेआउट को हम क्या करेंगे, डेवलप करेंगे। तो आपको पता तो चल ही गया होगा कि हम किस टाइप का डिजाइन बनाने वाले हैं। अब हम क्या करते हैं, प्रैक्टिकली इसको इंप्लीमेंट करते हैं, जिससे मैं आपके सामने इसको बना के दिखाऊं और आपके लॉजिक्स को बिल्ड कराऊं कि आप कैसे सोचेंगे इसको बनाने के लिए। फ्लोट कहीं यूज नहीं होगा, हम flexbox का यूज करने वाले हैं, डिस्प्ले फ्लेक्स का यूज करने वाले हैं और मीडिया क्वेरी का छोटा सा यूज करके इस डिजाइन को क्या कर देंगे, रिस्पॉन्सिव बना देंगे। तो यही लेआउट मैं आपके सामने क्या करूंगा, बनाऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं एक सबलाइन में क्या कर रहा हूं, अलग से पेज बना रहा हूं। यहाँ पे मैंने जैसे वैसे डेमो डॉट एच बना रखा है, मैं यहाँ पे होम डॉट एच करके एक पेज बना देता हूँ। चलिए, और HTML tag start करता हूँ, क्लोज करता हूँ, HTML tag start कर दिया, क्लोज कर दिया। एक चीज का ध्यान रखिए कि आपके कभी-कभी क्या होता है, मीडिया क्वेरी काम नहीं करती। आप लोगों का कमेंट आ जाता है कि सर मीडिया क्वेरी काम नहीं कर रही, हमने मीडिया क्वेरी का सिंटेक्स लिखा वो काम नहीं कर रहा। मीडिया क्वेरी का सिंटेक्स इसलिए नहीं काम करता, मैं आपको बताता हूं, क्योंकि आप मेटा के अंदर नेम व्यू पोर्ट जो ये लाइन लिखी हुई है, ये लाइन आप ऐड नहीं करते होंगे हेड के अंदर। अगर ये लाइन हेड के अंदर ऐड नहीं करेंगे तो वो स्केलिंग को जज नहीं कर पाएगा। वैसे डिफॉल्ट इसका स्केल हम क्या रखते हैं, वन रखते हैं, जिससे पता चले ब्राउजर को या पता चले कि आप कौन से डिवाइस में वेबसाइट्स को ओपन कर रहे हैं। तो ये जो इनिशियलाइज स्केल वन होता है और width equal to device width होती है, ये चेक करने के लिए कि कौन से स्केल में आपने वेबसाइट को ओपन किया है।
ये देना जरूरी है मेटा के अंदर नेम व्यू पोर्ट, अगर ये नहीं देंगे तो आपकी मीडिया क्वेरी परफेक्टली वर्क नहीं करेगी, क्योंकि वो रेजुलेशन को चेक ही नहीं कर पाएगी। तो इसको देना जरूरी है। आप कितने पिक्सल में क्या काम कर रहे हैं ये नहीं पता चलेगा, डेस्कटॉप पे तो काम करेगा मगर मोबाइल की डिवाइस, टैबलेट्स की डिवाइस, उस पर ये चीज काम नहीं करेगी। तो मीडिया क्वेरी को जब भी यूज कर रहे हैं तो मेटा वाली लाइन को ऐड करना है। अगर ये लाइन ऐड नहीं करते हैं तो भी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो चलिए मैंने ये बता दिया कि ये लाइन ऐड करनी है। और एक सीएसएस मैंने यहाँ पे बना के रख रखी है, अगर आप नोटिस करेंगे तो ये सीएसएस है। इस सीएसएस को मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, लिंक कर देता हूँ, क्योंकि स्टार लगा के मैंने मार्जिन जीरो और पैडिंग जीरो कर रखा है। तो मैं यहाँ पे स्टाइल डॉट सीएसएस करके यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, लिंक कर दिया। चलिए तो मैंने यहाँ पे स्टाइल डॉट सीएसएस को क्या कर दिया, लिंक कर दिया। लिंक हो चुका है यहाँ पे स्टाइल डॉट सीएसएस। एक बार ओपन इन ब्राउजर करते हैं, चेक करते हैं, कंट्रोल यू करके देख लेते हैं, फाइल मेरी कॉल हो रही है, सीएसएस की फाइल मेरी कॉल हो रही है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले अपने को क्या करना है, ये बैकग्राउंड लगाना है। अगर आप नोटिस करेंगे तो ये बैकग्राउंड लगाना है जो पीछे की साइड बैकग्राउंड नजर आ रहा है। तो आप यहां जाइएगा और यहां पे जाके एक डिव बना दीजिए। चलिए मैंने यहां पे डिव बना दिया, यहां पे ट्रेनिंग नाम दे देता हूं, ट्रेनिंग सेक्शन करके मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, क्लास का नाम दे दिया, जिससे मैं इस क्लास को क्या कर पाऊंगा, अप्लाई कर पाऊंगा। तो ट्रेनिंग सेक्शन नाम से मैंने क्लास बनाई और यहां पे जाके मैंने क्या किया, विड्थ हंड्रेड परसेंट दे दिया। चलिए विड्थ हंड्रेड परसेंट देना है क्योंकि आप पूरी स्क्रीन पे लेके आना है, तो विड्थ हंड्रेड परसेंट दे दिया। बैकग्राउंड में वो इमेज लगा दी, बैकग्राउंड यूआरएल करके इमेजेस फोल्डर के अंदर से वो इमेज मैंने यहाँ पे क्या कर दी, लगा दी। तो कंट्रोल यू करके ये जो इमेज है बैनर वाली वो लगानी है, तो बीजी ट्रेनिंग करके जो इमेज है उसको मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, अटैच कर दिया। और मैं राइट क्लिक करके ओपन इन ब्राउजर करूंगा, अभी नहीं आएगा क्योंकि उसके अंदर कोई डेटा ही ऐड नहीं किया, केवल इमेज लगाई है और विड्थ दिया है। और मैं इसको यहाँ पे क्या करूंगा, सेंटर कर दूंगा। एक बार चलिए मैं हाइट देके दिखा देता हूं, सेंटर कर दूंगा। और बैकग्राउंड साइज कवर क्या करेगा, ये इमेज को कवर करने की कोशिश करेगा। अगर एरिया बड़ा होगा और इमेज छोटी होगी तो फैला के कवर करेगा, और एरिया छोटा होगा और इमेज बड़ी होगी तो कंप्रेस करके कवर करेगा। तो बैकग्राउंड साइज कवर लगा देना है। और एक बार चलिए मैं आपके सामने हाइट दे देता हूं जिससे अपने को पता चल जाए इमेज आ रही है या नहीं आ रही है। तो चलिए मैंने यहाँ पे हाइट क्या किया, हाइट दे दिया यहाँ पे 600 पिक्सल, एक बार एग्जांपल के लिए। देखिए इमेज आ चुकी है, अगर आपके सामने नोटिस है तो इमेज दिख भी रही है। मैं थोड़ा हाइट क्या कर रहा हूं और बढ़ा देता हूं, 800 पिक्सल कर देता हूं। देखिए आ रही है इमेज आपके सामने, क्या हो रही है, दिख रही है। तो आप हाइट हटा दीजिएगा एक बार बस दिखाने के लिए, क्योंकि बैकग्राउंड बिना हाइट के दिख ही नहीं सकता। जब तक आप कंटेंट बनाएंगे नहीं, या तो आप कंटेंट उसके अंदर ऐड कर दीजिए तब दिखने लग जाएगा। अगर कंटेंट ऐड नहीं करते हैं तो आपको हाइट देके एक बार करना पड़ेगा काम। हाइट दीजिए, बाद में हटा दीजिएगा जब अंदर का पार्ट बन जाए। अब इसके अंदर हम आते हैं, इसके अंदर मैं क्या करूंगा, यहां पे एच वन टैग लूंगा और एच वन टैग के अंदर ये लाइन कॉपी करके पेस्ट कर दूंगा। तो जो मैंने ट्रेनिंग सेक्शन करके क्लास बनाई है उसको यूज करते हुए सूडो स्टेट्स का यूज करता हूं। ट्रेनिंग सेक्शन के अंदर है हमारा H one tag. H one tag को सबसे पहली प्रॉपर्टी दे देता हूं टेक्स्ट अलाइन सेंटर, ये सेंटर में चला जाएगा, अपना टेक्स्ट अलाइन सेंटर हो चुका है। और यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, एक बार बस फॉन्ट फैमिली यूज कर लेता हूँ सैंस सेरिफ। सैंस सेरिफ आपके सिस्टम में अवेलेबल होती है, आप इसको यूज कर सकते हैं, अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो थोड़ा सा फॉन्ट अच्छा भी हो जाएगा। अच्छा हो गया देखिए। और फिर मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, पैडिंग दे देता हूँ, मान लीजिए 25 पिक्सल और 0 पिक्सल। तो टॉप और बॉटम से 25 पिक्सल, लेफ्ट और राइट से 0 नहीं चाहिए क्योंकि हमने टेक्स्ट लाइन सेंटर कर दिया है। तो हमने पहला पार्ट बना लिया क्योंकि पहला पार्ट अपने को यही बनाना था। अब हम आते हैं एक्चुअल लॉजिक पे। ये जो कार्ड्स का लुक आ रहा है, कार्ड्स का लेआउट बनाना है, इसके लिए कैसे सोचेंगे? देखिए इसके लिए सोचना बहुत सिंपल सा है। आप यहाँ पे जाइए और यहाँ पे जाके एक डिव लीजिए। मैं यहाँ पे क्लास बना देता हूँ कंटेनर, क्योंकि बीच वाला पार्ट बनाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे कंटेनर नाम से क्या कर रहा हूँ, क्लास बना रहा हूँ। और कंटेनर को विड्थ कितनी दे रहा हूँ, 1170 पिक्सल मार्जिन ऑटो। तो मैं यहाँ पे गया और मैंने यहाँ पे विड्थ दी 1170 पिक्सल मार्जिन ऑटो, जिससे वो सेंटर में चला जाएगा, सेंटर में आ जाएगा। और एक बार हम क्या करते हैं, चलिए कंटेनर को बॉर्डर देते हैं, जिससे अपने को ये भी आइडिया लग जाएगा कि कितना एरिया ले रहा है, वन पिक्सल सॉलिड रेड। तो मैंने ये बॉर्डर यहाँ पे क्या कर दिया, दे दिया। और मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो कंटेनर आ रहा है, कंटेनर आ चुका है, खाली है कंटेनर, कंटेनर के अंदर कुछ नहीं है। अब हम कार्ड्स के लेआउट को क्या करेंगे, डिजाइन करेंगे डिस्प्ले फ्लेक्स और मीडिया क्वेरी को यूज करते हुए। जो ये डिजाइन आपके सामने नजर आ रहा है, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक लाइन में कितने पार्ट्स आ रहे हैं, चार, और दूसरी लाइन में भी चार आ रहे हैं। तो टोटल एट पार्ट्स आ रहे हैं। तो कंटेनर के अंदर आप एट पार्ट्स बना लीजिए। मैं यहाँ पे क्लास दे देता हूं ट्रेनिंग आइटम्स करके, मैंने यहाँ पे क्लास दे दी ट्रेनिंग आइटम्स करके। पहले एक डिव का कंटेंट बना लेते हैं। यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे चल के सबसे पहले लगानी है अपने को ये इमेज, जो ये इमेज दिख रही है। तो इमेज मैंने फोल्डर में रख रखी है ऑलरेडी, तो मैं इमेज टैग का यूज करके इमेजेस फोल्डर के अंदर से ये पीएचपी वाली इमेज को क्या कर देता हूँ, लगा देता हूँ। यहाँ जाता हूँ और यहाँ पे जाके जो पीएचपी Web Development है इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको क्या कर देता हूँ, पास कर देता हूँ। ये इमेज मैंने लगा दी, चलिए। और फिर हम यहाँ पे क्या करते हैं, एस थ्री टैग का यूज करते हैं और एस थ्री टैग का यूज करके ये जो पीएचपी लिखा हुआ है Web Development, इसको कॉपी करके पेस्ट कर देते हैं। एस थ्री टैग में आ गया। फिर हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे पी टैग का यूज करते हैं और पैराग्राफ को यहाँ पे क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो ये डमी टेक्स्ट मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, ऐड कर दिया और थोड़ा सा छोटा कंटेंट ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैंने छोटा कंटेंट क्या कर दिया, ऐड कर दिया, ये लीजिए। फिर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक बटन बनाता हूँ। बटन के अंदर मैं रीड मोड लिख देता हूँ, क्योंकि रीड मोड लिखना ही था अपने को बटन के अंदर। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, रीड मोड लिख दिया और मैं यहाँ पे जाके रिफ्रेश करता हूँ। आ चुके तीनों, जो भी चार कंटेंट ऐड करना था, इमेज हो गया, टाइटल हो गया, आपका कुछ कंटेंट वाला पार्ट हो गया और एक बटन हो गया। अब इसी को मैं क्या कर रहा हूं, एक बार कॉपी कर लेता हूं एट टाइम। यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया, ये मान लीजिए मैंने यहाँ भी कॉपी कर लिया, यहाँ भी कर लिया, यहाँ भी कॉपी कर लिया। टोटल चलिए अभी फोर टाइम ही कॉपी कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने रिफ्रेश किया, फोर टाइम मैंने कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैं चलिए इमेज चेंज कर देता हूँ, क्योंकि डिजाइन थोड़ा सा तभी अच्छा लगेगा जब कंटेंट एक्चुअल दिखेगा अपने को। यहाँ पे मैं एंड्रॉइड डेवलपमेंट की टाइटल ऐड कर देता हूँ और इसकी इमेज को यहाँ पे क्या कर देता हूँ, ऐड कर देता हूँ। इमेज को ऐड करने के लिए एंड्रॉइड डेवलपमेंट Zero one dot P N G को यहाँ पे क्या कर देता हूँ, पास कर देता हूँ। यहाँ गया और मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, पास कर दिया, ये ऐड कर दिया है यहाँ पे। और तीसरा पार्ट अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे तीसरा पार्ट किसका है, एथिकल हैकिंग का। इसको कॉपी करते हैं, कॉपी करके तीसरे टाइटल में इसको क्या कर देते हैं, पास कर देते हैं। तीसरे टाइटल में मैंने इसको पास कर दिया। इमेजेस फोल्डर के अंदर से एथिकल हैकिंग की इमेजेस क्या कर लेते हैं, ले लेते हैं। ये इमेज है, इसको कॉपी किया और कॉपी करके यहाँ पे इमेज को क्या कर दिया, ऐड कर दिया। चलिए, और जो लास्ट है वो लास्ट है अपना पाइथन ट्रेनिंग। मैं यहाँ से इसको कॉपी करता हूँ और इसको कॉपी करके यहाँ पे क्या कर देता हूँ, ऐड कर देता हूँ और इसकी भी इमेज को यहाँ पे क्या कर देता हूँ, लगा देता हूँ। तो इमेजेस फोल्डर में जाता हूँ और पाइथन की जो इमेज है उसको मैं यहाँ से क्या कर लेता हूँ, लेके आ जाता हूँ। और यहाँ पे ले जाके मैंने क्या कर दिया, इसको चेंज कर दिया पाथ। पाइथन की इमेज भी क्या हो चुकी है, आ चुकी है। और आप इसको थोड़ा अलाइनमेंट कर दीजिएगा, जिससे क्या होगा, कोड अलाइन हो जाएगा, अपने को पता रहेगा कि कौन सी डिव का क्या पार्ट है। अब जाके यहाँ पे क्या करिए, रिफ्रेश करिए और चेक करिए, देखिए आ चुका है। इसी कंटेंट को मैं क्या कर रहा हूं, जो ये मैंने कंटेंट बनाया है, इसी कंटेंट को मैं चार बार और कॉपी कर लेता हूं, क्योंकि मैंने टोटल आठ चाहिए तो आठ के लिए मैं इसको कॉपी कर लेता हूं। चार बार मैं बना चुका हूं, चार बार और कॉपी कर लेता हूं। तो टोटल एट पार्ट का डिजाइन अपने सामने बनके क्या हो गया, तैयार हो गया है। मगर अब अपने को इसको कार्ड के लेआउट में क्या करना है, सेट करना है। तो हम इसको कार्ड के लेआउट में सेट कैसे करेंगे? अब एक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है, लगने वाली है, डिस्प्ले फ्लेक्स आपका काम करने वाला है। कैसे करेगा देखिए मैं बताता हूं। तो यहां जाना और कंटेनर में अपने को यूज करना है डिस्प्ले फ्लेक्स। जैसे ही कंटेनर में डिस्प्ले फ्लेक्स यूज करेंगे, अंदर वाले कॉलम फ्लेक्सिबल हो जाएंगे, सारे आ गए। मगर एट तो एक लाइन में चाहिए नहीं, अपने को एक लाइन में तो चार ही चाहिए ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो आपने यहाँ पे क्लास बनाई है, क्लास का नाम अपना क्या है, ट्रेनिंग आइटम्स, इसको कॉपी करिए और इसको कॉपी करके यहां पे आपको एक प्रॉपर्टी यूज करनी है, फ्लेक्स बेसिस। फ्लेक्स बेसिस के थ्रू आप पर्टिकुलर कॉलम को विड्थ भी दे सकते हैं। कैसे देना है देखिए मैं आपको बताता हूं। फ्लेक्स बेसिस क्या करता है, पर्टिकुलर कॉलम को विड्थ देने का काम करता है। जैसे मैंने बोला कि मैं इसकी विड्थ लगभग लगभग कर देता हूं ट्वेंटी परसेंट, चलिए ट्वेंटी परसेंट कर दिया मैंने। अब आप कहेंगे ये ट्वेंटी परसेंट तो आपने कर दिया, तो मैं यहां पे जाके क्या करता हूं, जैसे मैं यहां पे गया और यहां पे जाके <clears throat> चेक किया, या मैंने एक बैकग्राउंड दे दिया चलिए रेड, और चेक करता हूं ले रहा है कि नहीं ले रहा। तो ले तो रहा है मगर ट्वेंटी परसेंट नहीं ले रहा। तो यहां पे आपको रैप भी करना पड़ेगा। रैप क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि एक लाइन में चार ही चाहिए। Twenty percent, twenty percent, twenty percent, twenty percent अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो टोटल हमारा हो जाता है कितना, एटी परसेंट। तो ट्वेंटी परसेंट ना करके मैं यहां पे क्या कर देता हूं, ट्वेंटी टू परसेंट कर देता हूं। ट्वेंटी टू परसेंट करेंगे तब भी अपने पास क्या है, और चार ही एक लाइन में सेट होने चाहिए। हंड्रेड परसेंट के अकॉर्डिंग तो चार ही सेट हो सकते हैं। तो फ्लेक्स बेसिस में आपने ट्वेंटी परसेंट दिया है मगर ले नहीं रहा है। क्यों नहीं ले रहा? क्योंकि जो हमारा flexbox होता है वो ये बोलता है कि मैं अंदर वाले आइटम को फ्लेक्सिबल कर दूंगा। तो आपको यहां पे क्या करना पड़ेगा, आपको ये जो कंटेनर है, कंटेनर के अंदर एक प्रॉपर्टी यूज करनी पड़ेगी, फ्लेक्स रैप।
जैसे ही आप फ्लेक्स को रैप करेंगे तो ये क्या होगा, नीचे की साइड आएगा। तो मैंने यहाँ पे फ्लेक्स रैप यूज किया, ये नीचे आ जाएगा, आना ही था इसको नीचे। और आप इसको क्या करिए, चलिए ट्वेंटी फाइव परसेंट कर दीजिए। ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे तो पूरा एरिया क्या करेगा, वो कवर कर लेगा। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट क्यों नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मुझे थोड़ा सा गैप भी देना है इनके बीच में, तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी थ्री परसेंट ही कर रहा हूं। चलिए मैंने ट्वेंटी थ्री परसेंट इसके अंदर क्या कर दिया, इंप्लीमेंट कर दिया। रैप करने से क्या हुआ, ट्वेंटी थ्री परसेंट के अकॉर्डिंग एक लाइन में कितने आ सकते हैं, चार आइटम आ सकते हैं, चार ही दिखाने थे। और ऑटोमेटिक आइटम क्या हो गए, नीचे की साइड आ गए। तो यहाँ पे रैप करने से एक बेनिफिट ये हुआ कि ऑटोमेटिक आइटम्स आपके क्या हो गए, नीचे हो गए। रेड कलर देना नहीं था, मैं हटा दूंगा, रेड कलर अच्छा भी नहीं लग रहा है डिजाइन पे। और एक और प्रॉपर्टी यूज कर लेते हैं, जस्टिफाई कंटेंट में हम यहाँ पे यूज कर लेते हैं स्पेस अराउंड, हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, यूज कर लेते हैं। ये लेफ्ट और राइट से थोड़ा थोड़ा स्पेस क्या करेंगे, ले लेंगे, ले भी रहे हैं, देखिए नजर भी आ रहा है स्पेस। स्पेस अराउंड से ये बेनिफिट हुआ कि कॉलम्स अपने लेफ्ट और राइट से क्या लेने लग गए, स्पेस लेने लग गए। और यहां पे जाके मैं क्या करता हूं, थोड़ा सा इसके आइटम्स में यहां पे जाके मैं मार्जिन दे देता हूं टेन पिक्सल और जीरो पिक्सल। टेन पिक्सल और जीरो पिक्सल का मतलब है कि टॉप और बॉटम से टेन टेन लेना है, लेफ्ट और राइट से जीरो लेना है। तो इससे ये हुआ कि कॉलम्स जो है वो ऊपर और नीचे से भी क्या लेने लग गए, मार्जिन लेने लग गए। तो गैपिंग भी बराबर हो गई, अपना flexbox भी काम करने लग गया। डिजाइन को अच्छा और बेहतर बनाएंगे, कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। यहां पे दो प्रॉपर्टी को बहुत क्लियर समझिएगा। एक तो फ्लेक्स रैप, रैप क्या कर रहा है, ये चेक कर रहा है कि फ्लेक्स बेसिस में आपने जो 23% दिया है, 23% के अंदर ये पहला पार्ट आ जाएगा, दूसरा पार्ट आ जाएगा, तीसरा पार्ट आ जाएगा और चौथा पार्ट आएगा, पांचवा पार्ट नहीं आएगा। तो पांचवा पार्ट ऑटोमेटिक नीचे चला गया, फिर पांच से लेके एट तक के पार्ट नीचे ही पड़े हैं। और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस अराउंड करने से क्या हुआ, लेफ्ट और राइट से स्पेस आने लग गया। तो यहाँ पे आप ये लॉजिक भी क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं, और जो लॉजिक मैंने यहाँ पे क्या किया, लगाया। चलिए अब देखिए, अब इसको थोड़ा सा गुड लुकिंग करते हैं। गुड लुकिंग करेंगे तभी तो अच्छा लगेगा। मैं रेड कलर को यहां से हटा रहा हूं, रेड कलर नहीं चाहिए अपने को। ये जो मैंने बैकग्राउंड रेड दिया ये मैं हटा देता हूं। यहां पे मैं यूज कर लेता हूं box shadow. Box shadow zero pixel, zero pixel, zero pixel, zero pixel का मतलब लेफ्ट से शैडो नहीं चाहिए, मतलब एक्स एक्सिस से नहीं चाहिए, एक वाई एक्सिस से नहीं चाहिए, टेन पिक्सल का ब्लर चाहिए। डिफॉल्ट में चारों तरफ से कितना चाहिए, चौथा पैरामीटर ये कह रहा है, तो तीन पिक्सल चारों तरफ से चाहिए। और कलर क्या चाहिए, कलर अपना चाहिए लाइट ग्रे टाइप का। लाइट ग्रे टाइप का अपन शैडो क्या करते हैं यहाँ पे ले लेते हैं। देखिए शैडो आ भी रहा है, आपको नजर भी आ रहा होगा, लाइट ग्रे टाइप का शैडो अपने पास क्या हो रहा है, नजर आ रहा है। और इसका बैकग्राउंड क्या कर देते हैं, व्हाइट कर देते हैं, क्योंकि बैकग्राउंड व्हाइट चाहिए अपने को। पीछे हमने जो इमेज ली है वो इमेज दिख रही है, मगर बैकग्राउंड व्हाइट आना चाहिए। टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देते हैं, टेक्स्ट अलाइन सेंटर से ये सेंटर हो जाएगा, ये सेंटर हो गया, चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक काम और करते हैं, यहाँ पे हम पैडिंग दे देते हैं टॉप और बॉटम से तो मैंने पैडिंग 20 पिक्सल दिया और यहाँ पे 0 पिक्सल दिया, तो टॉप और बॉटम से 20 पिक्सल, लेफ्ट और राइट से 0 नहीं चाहिए था। और एकदम प्रॉपर वे में कंटेंट आपका क्या हो रहा है, सेट हो रहा है। अब एक काम करिए, आप जाके अपने पेरेंट की जो ये पेरेंट की हाइट है इसको हटा दीजिए। ट्रेनिंग सेक्शन में हाइट देनी नहीं थी, हटा दी मैंने। ये ऑटोमेटिक क्या करेगा, इसको एडजस्ट करेगा। मगर एक चीज अपने को जरूर कर लेना है यहाँ पे कि पैडिंग बॉटम से दे देते हैं कि थोड़ा सा स्पेस बना के आएगा ये पैडिंग बॉटम से 50, तो ये थोड़ा नीचे से स्पेस क्या करेगा, अपने को दिखाएगा। अभी डिजाइन पूरी नहीं हुई, ये तो एक नॉर्मल मैंने डिजाइन को क्या किया है, बनाया है, आपके सामने कार्ड का लेआउट बन गया है। बॉक्स शैडो देने से डिजाइन भी अच्छा हो गया। थोड़ा सा गैपिंग, थोड़ा सा फॉन्ट अच्छा करते हैं जिससे जो कार्ड्स का लेआउट है वो एकदम परफेक्ट और अपने को अच्छा नजर आए। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे चल के जो ट्रेनिंग आइटम्स के अंदर S3 tag है, S3 tag आपको पता ही है कौन सा है। अगर आप देखेंगे तो S3 tag है अपना टाइटल का टैग, जो ये टाइटल्स के लिए लिया है वो आपका क्या है, S3 tag है। इसको क्या करना है, टारगेट करना है। इसको टारगेट करने के लिए मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ पे पैडिंग दे देता हूँ 10 पिक्सल और 0 पिक्सल, मतलब टॉप और बॉटम से टेन टेन, लेफ्ट और राइट से 0 नहीं चाहिए। फॉन्ट फैमिली जो लगानी है वो लगा सकते हैं, अपने फॉन्ट फैमिली पे काम नहीं कर रहे हैं, चलिए छोड़ दीजिए। यहाँ जाता हूँ और यहाँ पे जाके मैं टारगेट करता हूँ पी टैग को। पी है अपना पैराग्राफ जो यहाँ पे नजर आ रहा है। यहाँ पे मैं फॉन्ट साइज को थोड़ा सा कम कर देता हूँ क्योंकि फॉन्ट साइज थोड़ा बड़ा लग रहा है इस एरिया में, तो 14 पिक्सल कर देता हूँ। और यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ। देखिए डिस्प्ले फ्लैक्स से ये नहीं होगा कि आप ये सोचे कि दूसरी प्रॉपर्टी यूज नहीं करनी। फ्लोट को हटाया इसने, फ्लोट को हटाने के लिए बोला है, फ्लोट भी यूज करेंगे तो बंद हो जाएगा। फ्लोट को हटाने के लिए बोला है, मगर बाकी प्रॉपर्टी तो आपको लगानी है, कलर देना है, फॉन्ट का साइज देना है, ये सारा काम अपने को करना है, क्योंकि ये काम नहीं करेंगे तो ये गुड लुकिंग नहीं बनेगा। और यहाँ पे जाके हम क्या करते हैं, इसको पैडिंग भी दे देते हैं 10 पिक्सल, जिससे बॉक्स के अंदर क्या होगा, नजर आएगा। ये लीजिए, तो मैंने यहाँ पे पैडिंग दे दी 10 पिक्सल, तो बॉक्स के अंदर ये क्या हो रहा है, नजर भी आ रहा है। बाकी का आप अपने अकॉर्डिंग प्रॉपर्टीज को सेट कर सकते हैं, जो भी प्रॉपर्टी देनी है वो आप अपने अकॉर्डिंग क्या करेंगे, इसके अंदर पास कर देंगे। तो हमारा क्या काम हुआ, हमने टाइटल को दे दिया थोड़ा सा पैडिंग, हमने पैराग्राफ को दे दिया फॉन्ट साइज। अब थोड़ा बटन को भी गुड लुकिंग कर देते हैं। बटन को गुड लुकिंग करने के लिए मैं यहाँ पे बनाता हूँ बटन टैग। तो मैं यहाँ पे बटन टैग को क्या करता हूँ, टारगेट करता हूँ, बैकग्राउंड कर देता हूँ उसका ब्लू, पैडिंग दे देता हूँ मैं यहाँ पे 10 पिक्सल और 25 पिक्सल की पैडिंग दे देता हूँ, और कलर कर देता हूँ मैं यहाँ पे व्हाइट। कलर व्हाइट से क्या होगा, व्हाइट कलर का अपने को बटन, व्हाइट कलर मतलब इसके ऊपर आएगा। एक बार पैडिंग क्यों नहीं अप्लाई हुई है एक बार देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे मेरा क्या हो गया, एम लग गया, एम की वजह से पैडिंग नहीं आई है। अभी पैडिंग आ चुकी है। और यहाँ पे आप क्या करिए, बॉर्डर नन कर दीजिए। बॉर्डर नन से उसका बॉर्डर जो डिफॉल्ट आता है वो हट जाएगा, बटन के ऊपर बॉर्डर नहीं चाहिए, हट गया। और बॉर्डर रेडियस कर दीजिए थोड़ा सा, चारों कॉर्नर से वो रेडियस के फॉर्मेट में अपने को नजर आने लग जाएगा। तो मैंने यहाँ पे बॉर्डर रेडियस क्या कर दिया, टेन पिक्सल कर दिया, चारों तरफ से रेडियस के फॉर्मेट में नजर आएगा। तो यहाँ पे एक चीज का ध्यान रखिए, मैंने बहुत इसको सोच के बनाया कि कैसे ये डिजाइन को बनाना है, क्योंकि होता क्या है कि कार्ड्स का लेआउट बनाना आसान होता है। अभी तो मैं रिस्पॉन्सिव भी करूंगा, रिस्पॉन्सिव दो मिनट में हो जाएगा आपके सामने। पहले हम डेस्कटॉप के लुक को थोड़ा सा क्या कर देते हैं, अच्छा कर देते हैं, और थोड़ा सा मैं इसको मार्जिन they देता हूं टॉप और बॉटम से टेन पिक्सल और जीरो पिक्सल, मतलब टॉप और बॉटम से टेन टेन और लेफ्ट और राइट से जीरो, कुछ इस टाइप का अपने को नजर आ रहा है। तो ये एक लुक है।
ये भी मैंने लुक बना के रख रखा था और ये लुक मैंने आपके सामने क्या किया, बना के दिखाया है। अब मैं चाहता हूं होवर पे कुछ इस टाइप का डिजाइन नजर आए। होवर पे इस टाइप का डिजाइन नजर आना है तो आप ट्रेनिंग आइटम्स को पहले एक काम करिए, होवर दीजिए, होवर पे इसके बैकग्राउंड को कर दीजिए ब्लू। तो ट्रेनिंग आइटम्स कौन से, ये सारे ट्रेनिंग आइटम्स ही है। देखिए ब्लू हो चुका है, मगर ब्लू होने के बाद ये जो है ये तो व्हाइट करने हैं ना सारे, तो इसको कैसे करेंगे, तो आपको होवर थोड़ा ज्यादा लगाना पड़ेगा। होवर कैसे ज्यादा लगाना पड़ेगा, यहाँ पे टारगेट करना पड़ेगा आपको एस थ्री टैग को। इसका कलर यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, व्हाइट करना पड़ेगा, क्योंकि एस थ्री टैग डिफॉल्ट में क्या कर रहा है, अपने को ब्लैक कलर दिखा रहा है। तो मैं यहाँ पे कलर इसका क्या करूंगा, व्हाइट कर दूंगा और कॉमा करके यहीं पे पी का भी कलर क्या कर दूंगा, व्हाइट कर दूंगा। सेम मतलब सूडो स्टेट्स में कॉमा करके भी पास कर सकते हैं, अपने को दो बार नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि पी का भी कलर क्या करना है, व्हाइट ही करना है, तो पी का भी कलर आपके सामने व्हाइट ही नजर आएगा। देखिए अब आते हैं बात बटन की, तो बटन को थोड़ा सा गुड लुकिंग करते हैं, बटन पे अलग से होवर लगा देते हैं। ट्रेनिंग आइटम्स पे होवर जाएगा, मगर काम किस पे करेगा, उसके अंदर के बटन पे। तो यहाँ पे आप बटन टैग को टारगेट करिए, बटन टैग को टारगेट करने के बाद उसके बैकग्राउंड को तो कर दीजिए व्हाइट, ये लीजिए, और कलर को आप कर दीजिए ब्लू, जिससे उसका कलर क्या होगा, ब्लू टाइप का दिखने लग जाएगा। और आप यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो आपके सामने ये अच्छा और गुड लुकिंग फॉर्मेट में नजर आ जाएगा। तो ये तो मैंने अभी जो लुक बनाया ये डेस्कटॉप का लुक है। अगर आप इसको मोबाइल के लुक पे ओपन करोगे तो मोबाइल के लुक पे ये अपने को अभी रिस्पॉन्सिव नहीं दिखेगा। देखिए ये कुछ इस टाइप से ही नजर आ रहा है। मोबाइल के लुक पे इसको रिस्पॉन्सिव कैसे करेंगे वो मैं अभी बताऊंगा। ये पूरा जो पार्ट था ये डेस्कटॉप का लुक था कि आप डेस्कटॉप पे लुक कैसे लेके आएंगे। देखिए ये जो पूरा पार्ट था ये क्या था, डेस्कटॉप का लुक था। अब हम मोबाइल के लुक पे क्या करते हैं, लेके आते हैं, क्योंकि हमने डेस्कटॉप के लुक को बना दिया, बहुत अच्छा डिजाइन बनाया, फ्लोट का यूज नहीं करना पड़ा। हमने कौन कौन सी प्रॉपर्टी यूज की है, देखिए कंटेनर में जो दिया है वो डिस्प्ले फ्लेक्स दिया, जो ये ट्रेनिंग आइटम्स हैं ये फ्लेक्सिबल हो गए। फ्लेक्स रैप के वजह से चार के बाद मैंने तोड़ के नीचे कर दिया कि चार एक लाइन में आए, बाकी की साइड में क्या हो जाए, नीचे की साइड में आ जाए। और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस अराउंड से लेफ्ट और राइट से थोड़ा बराबर गैप अपने सामने नजर आने लग गया। बाकी का काम मैं आइटम्स में कर रहा हूं, फ्लेक्स बेसिस के थ्रू मैंने विड्थ दे दिया जिससे उसको पता चल जाए कि इतनी विड्थ लेनी है। बाकी लॉजिक आप लगा सकते हैं, मैंने सारे प्रॉपर्टीज आप लोगों को बता रखे हैं। देखिए मीडिया क्वेरी का भी मैंने पार्ट्स बना रखा है, मैंने flexbox का भी पार्ट बना रखा है। ये जो दोनों लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आपको flexbox में प्रॉब्लम होती है तो पहले आप flexbox को क्लियर करेंगे, मीडिया क्वेरी को क्लियर करेंगे, देन ये चीज आपको परफेक्टली समझ में आ जाएगी। क्योंकि मैं यहाँ पे आपको बना के दिखा रहा हूँ, फ्लेक्स समझा नहीं रहा हूँ, क्योंकि फ्लेक्स फ्लेक्सिबल बॉक्स बनाता है, ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब आते हैं कि हम इसको रिस्पॉन्सिव कैसे करेंगे। रिस्पॉन्सिव में क्या करना है, एक एक बॉक्स लेके आना है, बहुत सिंपल है। देखिए रिस्पॉन्सिव करने के लिए हम क्या करते हैं, एक तरफ यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे जाके राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट करके रिस्पॉन्सिव के फॉर्मेट में चले जाते हैं। ये रिस्पॉन्सिव का फॉर्मेट है। देखिए करना क्या पड़ेगा, जो ये कंटेनर 1170 है इसको करना पड़ेगा 100%। कैसे करना पड़ेगा मैं आपको बताऊंगा। देखिए बहुत सिंपल है, आप जाइए यहाँ पे, यहाँ जाके जो कंटेनर है, कंटेनर को आप मीडिया क्वेरी में हैंडल करिए। मीडिया क्वेरी हमेशा ये ध्यान रखिए आपकी सीएसएस के नीचे बनी होनी चाहिए। अगर आप ऊपर बनाएंगे तब भी काम नहीं करेगा, या तो आप अलग से फाइल बना के स्टाइल डॉट सीएसएस के नीचे कॉल कर दीजिए, पहला तरीका, या आप उसी सीएसएस में नीचे की साइड मीडिया क्वेरी बनाइए, at the rate media only screen. यहाँ पे आप मीडिया क्वेरी का क्या कर रहे हैं, सिंटेक्स लिख रहे हैं and min width. Min width का मतलब मिनिमम विड्थ कितनी रखनी है, तो मैंने बोला कि मिन विड्थ अपने को चलिए 200 पिक्सल चाहिए, मिनिमम जो मोबाइल का डिवाइस होता है वो 200 पिक्सल। एंड करके मैंने यहाँ पे बताया मैक्स विड्थ, तो मैक्स विड्थ कितनी रखनी है, तो मैंने यहाँ पे लिखा मैक्स विड्थ होनी चाहिए 767 पिक्सल ले लेते हैं। चलिए curly bracket start, curly bracket close. ये मीडिया क्वेरी ये बोल रहा है कि 200 पिक्सल से लेके seven, seven six seven pixel में आएंगे, तो यहाँ पे अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी देंगे तो वो ओवरराइट कर सकते हैं, मतलब जो भी आप क्लास के अंदर प्रॉपर्टी ओवरराइट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। कैसे करेंगे, सबसे पहले हम कंटेनर को लेके आएंगे यहाँ पे। चलिए कंटेनर में बस दो प्रॉपर्टी चेंज करनी है, ये अपने आप को रिस्पॉन्सिव कर देगा। पहली प्रॉपर्टी क्या है कि कंटेनर को बताना है कि डिवाइस के अकॉर्डिंग उसकी विड्थ 100% हो जाए। मतलब डिवाइस का मतलब जिस डिवाइस में ओपन है, जो भी डायमेंशन में ओपन है, अगर डायमेंशन कम और ज्यादा है, जैसे मैं इस डायमेंशन में ओपन कर रहा हूं 375, तो 375 के अकॉर्डिंग कंटेनर 100% विड्थ ले ले। और दूसरी प्रॉपर्टी यहां पे यूज करनी है फ्लेक्स डायरेक्शन। फ्लेक्स डायरेक्शन इसका कर देना है कॉलम। कॉलम करते ही वो लाइन बाय लाइन आने क्या हो जाएंगे, स्टार्ट हो जाएंगे। अब आप यहाँ पे जाके रिफ्रेश करिए, आपका डब्बा रिस्पॉन्सिव हो चुका है। मैं यहाँ पे जाके क्या करता हूँ, इस पे जाता हूँ, राइट क्लिक करके यहाँ पे इंस्पेक्ट करता हूँ। मैंने राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट किया। अब आपके देखिए यहाँ पे जो भी पार्ट था वो रिस्पॉन्सिव हो गया है। बॉर्डर हम यहाँ से क्या कर देंगे, हटा देंगे। जो बॉर्डर दिया वो बॉर्डर हटा देंगे, क्योंकि बॉर्डर की वजह से वो स्क्रॉलिंग लेके आ रहा है। तो बॉर्डर हम वैसे भी क्या करने वाले हैं, हटाने ही वाले हैं। तो बॉर्डर का केस यहां से मैं क्या कर रहा हूं, गायब कर रहा हूं। बॉर्डर नहीं चाहिए, बॉर्डर मैंने यहां से क्या कर दिया, हटा दिया। अब आप देखिए पूरा का पूरा परफेक्ट शेप में क्या हो रहा है, आपको नजर आ रहा है। ये आइटम्स बराबर क्या हो रहे हैं, हैंडल हो रहे हैं। बराबर हैंडल होने का मतलब एक पिक्सल का भी स्क्रॉल नहीं है। बस आप चाहते हैं थोड़ा सा अंदर की साइड गैप आ जाए। गैप के लिए हम बहुत सिंपल सा काम करते हैं, जो ये ट्रेनिंग आइटम्स है, इस ट्रेनिंग आइटम्स को यहाँ पे कॉपी करके पास कर देते हैं और इसको बोलते हैं कि आपको मार्जिन लेना है चारों तरफ से। तो मैं यहाँ पे मार्जिन क्या करता हूँ, 10 पिक्सल दे देता हूँ। फ्लेक्सिबल है, वो एडजस्ट हो जाएगा। देखिए ऑटोमेटिक अंदर की साइड क्या हो चुका है, आ चुका है। तो जो चीज डेस्कटॉप पे एक लाइन में चार पार्ट में आ रही है, वही चीज अगर आप मोबाइल की डिवाइस में जाते हैं, केवल दो, दो प्रॉपर्टी आपने यूज की। पहली विड्थ 100% कर दिया जो 1170 था, और फ्लेक्स डायरेक्शन क्या कर दिया, कॉलम। कॉलम इसलिए कर दिया कि वो अपने आप को एक एक रो में आने स्टार्ट हो जाए। और फिर हमने ट्रेनिंग आइटम्स को क्या किया, मार्जिन 10 पिक्सल दे दिया। तो रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए अपने को ज्यादा कोई काम नहीं करना पड़ा। मेन लॉजिक क्या था, मेन लॉजिक था कि आप डिस्प्ले फ्लेक्स को यूज कैसे कर पाएंगे। जब तक आपको डिस्प्ले फ्लेक्स का लॉजिक क्लियर नहीं होगा, आप रिस्पॉन्सिव बॉक्स से नहीं बना सकते। तो यहां पे देखिए, ध्यान दीजिए कि ये पार्ट यहां पे आपको क्लीन नजर आ रहा है, और यही चीज अगर हम मोबाइल की डिवाइस में लेके जाते हैं तो मोबाइल की डिवाइस में बॉक्स एकदम क्लीन नजर आता है। अब देखिए आप लोग गलतियां क्या करते हैं, मैं आपको बताता हूं। आप लोग गलती है मीडिया क्वेरी में कर देते हैं। मीडिया क्वेरी लगाने से पहले आप लोग एक चीज ध्यान रखिए कि यहाँ पे आपके सामने ये लाइन लिखी हुई है कि नहीं है। अगर ये लाइन नहीं लिखी होगी तो वो मीडिया क्वेरी परफेक्टली वर्क नहीं करेगी। तो आपको मेटा में जो है व्यू पोर्ट लिखना पड़ेगा, कंटेंट विड्थ में इनिशियलाइज स्केल वन देना पड़ेगा। उसके बाद मीडिया क्वेरी हमेशा क्या है, स्टाइल के नीचे कॉल करनी है, स्टाइल के ऊपर नहीं कॉल करना। कि मान लीजिए आपने सारी सीएसएस अपनी डेस्कटॉप वाली बना दी, फिर उसके ऊपर कॉल कर रहे हैं, क्योंकि होता क्या है, लॉजिक ये होता है कोड टॉप टू बॉटम चलता है, जो नीचे होता है वो लास्ट में रीड होता है, और जब लास्ट में रीड होता है तो ये एग्जीक्यूट हो जाएगा मोबाइल की डिवाइस में। तो ये चीजें अपने को ध्यान देनी है। अगर आप इसको ऊपर की साइड रख देंगे ना, यहाँ पे जाके देखिए मैं आपको बताता हूं, अगर आपने गलती कर दी और यहां पर रख दिया, कुछ नहीं होने वाला, देखो कोई रिस्पॉन्सिव नहीं हुआ, देखिए जैसा आना था वैसा आ रहा है। तो रिस्पॉन्सिव के लिए इसको नीचे तो लेके जाना ही पड़ेगा आपको, नीचे जब तक लेके नहीं जाएंगे तब तक ये रिस्पॉन्सिव नहीं होने वाला। तो अभी के पार्ट में मैंने आपको क्लियर कराया कि आप flexbox का यूज करके कार्ड्स का लेआउट कैसे बनाते हैं, इस कार्ड्स के लेआउट को मोबाइल की डिवाइस में रिस्पॉन्सिव कैसे करते हैं, इसमें मीडिया क्वेरी का कितना रोल है, flexbox का कितना रोल है, मेटा के अंदर व्यू पोर्ट का क्या रोल है, ये सारे चीजें मैंने आपके सामने क्या कर दी, क्लियर कर दी, जिससे एक आप अच्छे लेवल का डिजाइन क्या कर पाए, डेवलप कर पाए और चीजों को क्लियर कर पाए। तो अभी के पार्ट में इतना ही था, आगे पार्ट्स में और चीजों को लेकर आता हूं आप लोगों के लिए, जिससे आपको ये चीज और बेहतर और अच्छी तरह से क्या होगी, क्लियर होगी और आप आसानी से डिजाइन को क्या कर पाएंगे, बना पाएंगे। Thank you so much guys.